Samsung M31 photo editing setting. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि आप जो है कैसे अपने फ़ोटोज़ को एडिट कर सकते हैं अपने सैमसंग के डिवाइस में, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों अगर आप देखें तो बहुत सारे एप्लीकेशंस आपको मिल जाएगा प्ले स्टोर के अंदर पे, ठीक है। बहुत सारे एप्लीकेशंस आपको मिल जाएगा फ़ोटो एडिट करने के लिए, जैसे कि पिक्स आर्ट हो गया या फिर आपको बहुत सारे एप्लीकेशंस, ठीक है, लाइम, यहाँ पे बहुत सारे एप्लीकेशंस है जिसके मदद से आप कर सकते हैं। अगर आप प्ले स्टोर में जाके देखें, ठीक है, तो मुझे भी याद नहीं है यहाँ पर कौन-कौन सा एप्लीकेशंस था यहाँ पे फ़ोटो एडिटिंग के लिए। लेकिन दोस्तों इस वीडियो में हम एप्लीकेशन के बारे में बात नहीं करते, ठीक है। मैं आपको यहाँ पर डिफ़ॉल्ट जो फ़ोटो एडिटिंग ऑप्शन आते हैं वही मैं आपको बताने वाला हूँ। तो थोड़ा सा आप भी आप इस वीडियो को देखिए और किस तरीके से आप एडिट वगैरह कर सकते हैं वो भी आप थोड़ा सा जान लीजिए, ठीक है। वीडियो शुरू करने से पहले बस जाके चैनल को सब्सक्राइब करना है, bell icon को क्लिक करना है ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट मिले। अगर आपको ऑनलाइन पैसा कमाना है तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक चेकआउट कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों गैलरी ओपन करते हैं और यहाँ पे मेरा जो कैमरा ऑप्शन है उसको ओपन करेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों कुछ मैं आपको पिक्चर्स जो है शो करके बताऊंगा। तो सिंपली आप दोस्तों इस पिक्चर को देखिए, काफ़ी बढ़िया यहाँ पर एडिट हो चुका है, ठीक है, ऑलरेडी। तो इसको दोस्तों मैंने यहाँ पे एडिट किया है सिंपली अपने मोबाइल की मदद से। तो ये पिक्चर दोस्तों कुछ इस प्रकार का है, ठीक है। तो ये दोस्तों कैमरा से क्लिक किया हुआ पिक्चर है और ये दोस्तों एक नॉर्मल पिक्चर है, ठीक है। तो ये बस एक नॉर्मल पिक्चर है, लेकिन दोस्तों आप देख सकते हैं एक पिक्चर को एडिट करके आप कितना बढ़िया लुक दे सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे मैंने कोई भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन यूज़ नहीं किया है, ठीक है। तो आप क्लिक करें अपने फ़ोटो में और यहाँ पे जाइए, तो यहाँ पे दोस्तों एडिट का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। तो एडिट में जाने के बाद दोस्तों आपको किस तरीके से एडिट करना है, ठीक है, मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पर हाईलाइट करके बता देता हूँ फ़ोटो एडिटिंग का क्या-क्या फीचर्स है, तो आप उसमें एडिट कर सकते हैं। जैसे कि सबसे पहला ऑप्शन आपको मिलेगा क्रॉप करने का, रोटेट करने का, ठीक है, वो सब आप यहाँ पे कर सकते हैं। और अपने पिक्चर को जो है दो, दोस्तों अगर आप, यहाँ पे थोड़ा सा डिफरेंट, ठीक है, तरीके से यहाँ पर आप मूव करना चाहते हैं वो आप कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे फ़ोटो जो है किस तरीके से मूव हो रहा है, ठीक है, नीचे में बड़ा और ऊपर में छोटा हो गया। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। साइड लेंस आपको मिल जाएगा। उसके बाद आप यहाँ पे जाएंगे तो फ़िल्टर्स ऑप्शन है, ठीक है, सेकेंड वाला ऑप्शन पे आपको मिल जाएगा फ़िल्टर्स, तो आप वो अप्लाई कर सकते हैं। थर्ड वाला ऑप्शन पे आपको मिलेगा, यहाँ पे अपने पिक्चर के brightness, contrast, saturations, highlight, shadows, सब कुछ कंट्रोल करने का ऑप्शन, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा इस पिक्चर को एडिट करके बता देता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए किस तरीके से ये सब एडिट होते हैं।
तो थोड़ा थोड़ा करके आपको यहाँ पे इंक्रीज़ करना है अपना, ठीक है, फ़िल्टर्स को। और उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया लुक हमारा पिक्चर में मिल चुका है ऑलरेडी। तो आप इसको थोड़ा सा मैनेज करके और भी ज़्यादा अच्छा बना सकते हैं, ठीक है। आपको जिस तरीके का पसंद है आप उसको और भी ज़्यादा अच्छा बना सकते हैं। तो कुछ इस प्रकार से हो गया दोस्तों हमारा पिक्चर। तो अगर दोस्तों आपको भी जो है कुछ अच्छी तरीके से एडिटिंग करना है तो आप इस तरीके को फॉलो कर सकते हैं। अभी दोस्तों जाते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट ऑप्शन है दोस्तों हमारा स्टिकर्स, ठीक है, स्टिकर्स। तो यहाँ पर दोस्तों आप स्टिकर अप्लाई कर सकते हैं और फ़ोटो के ऊपर में आप फ़ोटो लगा सकते हैं। जैसे कि यहाँ गैलरी का ऑप्शन है, उसमें क्लिक करिए और यहाँ पे कोई भी फ़ोटो को सेलेक्ट करिए और फ़ोटो आप इसके ऊपर में चिपका सकते हैं, ठीक है। स्टिकर का ऑप्शन है, ऐड स्टिकर में जाइए, काफ़ी सारा स्टिकर सबको मिल जाएगा, वो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं इस तरीके से। तो चलिए नेक्स्ट पे जाते हैं। नेक्स्ट पे आपको मिलेगा ये ऑप्शन जो कि आप यहाँ पे कर सकते हैं। तो ये जो ऑप्शन है दोस्तों ये ड्रॉ करने के लिए, ठीक है, आपकी पिक्चर में किस तरीके से ड्रॉ करना है, तो इसको हम ज़्यादा यूज़ नहीं करते। नेक्स्ट में जाते हैं तो नेक्स्ट में हमें मिलेगा टेक्स्ट। तो टेक्स्ट यहाँ पे दोस्तों आप लिख सकते हैं, ठीक है, कुछ इस तरीके से आप टेक्स्ट लिख सकते हैं। तो नेक्स्ट यहाँ पे नहीं है, ख़त्म हो चुका है हमारा एडिटिंग। तो जब आप सेव कर रहे होते हैं, ठीक है, पिक्चर को यहाँ पे ऊपर से, तो एक चीज़ का ध्यान दीजिएगा, आप हमेशा सेव कॉपी करके सेव कीजिएगा, ठीक है। आपको डायरेक्टली यहाँ से सेव नहीं करना है, यहाँ से सेव करने से आपका ओरिजिनल पिक्चर आपका वो एडिट होके निकलेगा। तो थ्री लाइंस पर क्लिक करना है, सेव कॉपी पर क्लिक करना है, उसके बाद रिसाइज वगैरह करना है तो आप कर सकते हैं। एंड then आपका जो फ़ोटो है ऐसे कॉपी इस तरीके से सेव हो जाएगा, ठीक है। तो यह है दोस्तों कुछ बेसिक स्किल्स जिसके मदद से आप फ़ोटो एडिटिंग कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.